दोस्तों एक क्वेश्चन आता है कि Parker Vector का nib कैसे निकालें, Feed कैसे निकालें, तो इसका एक तरीका मैं आपको आज बताने वाला हूँ। सबसे पहले तो आप फाउंटेन पेन लीजिए और यहाँ पे अगर देखेंगे तो nib कितना पतला है, कितना छोटा है, आप इसको पकड़ के नहीं निकाल सके। इस तरह से पकड़ में नहीं आएगा nib तो निकालेंगे कैसे, ये काफ़ी मुश्किल काम है। तो आप यहाँ देखिए एक ग्रूव आपको दिखाई पड़ रहा होगा बिल्कुल एंड में, ये देखिए बिल्कुल क्लियरली आपको यहाँ पे दिखाई पड़ जाएगा। एक जो ग्रूव है, इसी की सहायता से हम इस nib को और Feed को निकाल पाएंगे। सबसे पहले आपको करना क्या है कि आप जो है इसको निकाल लें सेक्शन को, और सेक्शन को निकाल के आधा घंटे तक पानी के अंदर ज़रूर डुबा के रखें, जिससे कि ink जो अंदर है वो लूज हो जाए और आपका ink और सेक्शन और जो Feed है उसके अंदर फ्रिक्शन कम हो जाए। तो ये ज़रूर करना है आपको कि उसको डुबोकर आप पानी के अंदर रखें, वरना तो आप डैमेज भी कर सकते हैं। उसके बाद क्या करना है, ये देखिए मेरे पास एक यहाँ पे डिब्बी है। इस डिब्बी के अंदर एक तार सा होता है, पतला सा एक थ्रेड होता है जो कि टूथ को फ्लोस करने के लिए काम में आता है और इसका ही इस्तेमाल आज हम करने वाले हैं। और ये देखिए यहाँ पे इसको आप जो है इसके अंदर एक पतला सा ये धागा होता है, ये देखिए, और इसको आपको निकालना है, इस तरीके से आपको निकालना है। काफ़ी मजबूत होता है, ये प्लास्टिक का है। और आप इसी तरीके से कोई और भी थ्रेड ले सकते हैं जो कि पतला हो, उसको आप एक लंबा सा निकाल लीजिए और निकालने के बाद आराम से यहाँ से कट कीजिए और कट करने के बाद हम इसी का इस्तेमाल करके इसको निकालेंगे। तो सब क्या करना है आपको, इस धागे को लेना है और यहाँ पे फंसाना है इसको, बिल्कुल जो ग्रूव है ये देखिए। पहले तो मैं इसको यहाँ से टाइट कर लेता हूँ बॉडी के अंदर, जिससे कि पकड़ने के लिए मेरे पास कुछ बॉडी रहे। और यहाँ पे इस तरीके से फंसाना है और इस तरीके से फंसाने के बाद आपको इसको लेवरेज बनाना है। अगर हाथ से आप खींचना की कोशिश करेंगे तो खींच तो जाएगा लेकिन बहुत मुश्किल होगा। उसके लिए मैंने क्या किया है, देखिए टूल जो होता है ये मैंने लिया है और इसके ऊपर इसको लपेट लीजिए अच्छे से। ये क्योंकि लेवरेज प्रोवाइड करेगा आपको, फोर्स प्रोवाइड करेगा। इसका इस्तेमाल करने के बाद ये इस तरीके से लगा करके और अच्छे से पहले इसको लपेट लीजिए, इसीलिए थोड़ा सा ये देखिए ये निकल गया पूरा। तो इससे थोड़ा सा लेवरेज मिल जाता है आपको, क्योंकि हाथ से ये तार जो है हल्का सा पतला सा खिंच जाता है और ये हाथ के हाथ में ऐसे फिसलता रहेगा। तो वो आप ज़रूर करिए, एक अलग से कुछ पार्ट ले लीजिए जिसमें आप लपेट करके इसको खींच पाएँ। तो दोस्तों ये देखिए, ये है Feed, इस तरह की Feed आपको मिलती है। और ये है nib, इस तरह का nib एक ट्रायंगुलर फेस के साथ आपको यहाँ पे मिल जाता है। तो आप बाद में जब लगाएंगे इसको तो क्लीन करके अच्छे से पानी से क्लीन कर लीजिए दोनों को, और उसके बाद हल्का सा अंदर की तरफ एक जेल ज़रूर लगाइए, जिससे कि बाद में आप निकालना निकालने की कोशिश करें तो आराम से निकल जाए। और फिर फिट करने के लिए आप इजीली इसको इसके अंदर फिट कर सकते हैं। पहले देख लीजिए किस तरफ से ये फिट था पिछली बार, तो उसी साइड में फिट करेंगे तो आराम से हो जाएगा फिट।
ये देखिए, ये भी फिट कर दिया मैंने और आराम से फिट हो जाएगा, फिर बाद में कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। तो इस तरीके से आप पार्कर वेक्टर का निब निकाल सकते हैं और उसको क्लीन करके दोबारा से लगा सकते हैं। ये था वीडियो। वीडियो अच्छा लगा हो नीचे लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं इसी तरीके से आपके लिए नए नए वीडियो बनाता रहूँगा। हम फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।